ऑलमोस्ट 150 परसेंट का आपको यहाँ पर रिटर्न देखने को मिला है। हाई एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग कुछ ऐसे stock के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं जहां पर आपको आने वाले समय में एक बड़ा मूव देखने को मिल सकता है। जो भी stock यहां पर मैं डिस्कस करूंगा उन सभी ने आज के दिन एक काफ़ी अच्छा Breakout दिया है और अगर ये stock Breakout के डायरेक्शन में मूवमेंट को कंटिन्यू करेगा तो आपको आने वाले समय में एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं stock की। पहला stock है हमारे पास केम बॉन्ड का और ये रहा इसका चार्ट। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर रीजन को फाइंड आउट करते हैं कि हमने इस stock को क्यों सेलेक्ट किया है, क्या हमारा एंट्री प्राइस होगा, क्या स्टॉप लॉस होगा, and in case of target आप फाइव टू टेन परसेंट का टारगेट रख सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं जो मैं टाइम फ्रेम यूज कर रहा हूँ वो है डेली का। तो जैसा कि आप यहाँ पर देखेंगे लास्ट टाइम मैंने आपको अराउंड थ्री हंड्रेड रुपीज़ के आसपास दिया था और अभी जो stock ट्रेड कर रहा है अराउंड फोर फिफ्टी के आसपास, ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट का आपको यहाँ पर रिटर्न देखने को मिला होगा। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस बार एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट कर लेते हैं और यहाँ पर मैं एक सिंपल चैनल को ड्रॉ करने जा रहा हूँ। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो stock था काफ़ी लंबे समय से इस छोटे से चैनल में ट्रेड कर रहा था एंड आज के दिन हमें इसका एक Breakout देखने को मिल रहा है। दैट मीन्स कि इस stock को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है चैनल Pattern का Breakout. एक चीज़ आप यहाँ पर और नोटिस कर सकते हैं और वो है आज का वॉल्यूम, जो कि नॉर्मल डेज के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। तो एक कंसेप्ट आपको हमेशा पता होना चाहिए कि अगर प्राइस बढ़ रहा है विथ इंक्रीमेंट इन वॉल्यूम तो ये जो साइन होता है ये होता है बुलिशनेस का, और ऐसे केसेज में प्राइस के ऊपर जाने की जो प्रोबेबिलिटी होती है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये stock 450 के अगर ऊपर जाएगा तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस Swing लो जहां से प्राइस एक रिवर्सल दिखाता है, जो कि आ रहा है फोर हंड्रेड रुपीज़ क्लोजिंग बेसिस पर। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट stock और ये है हाईटेक कॉर्पोरेशन का और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करेंगे। तो यहाँ पर मैं एक सिंपल हॉरिजॉन्टल लाइन को ड्रॉ करने जा रहा हूँ। याद रखिएगा ये सब मैंने ऑलरेडी सिखा रखा है। अगर आपको लाइन ड्रॉ करना नहीं आता है तो आप प्लेलिस्ट में जाके एक वीडियो को देख लीजिए, वहाँ पर मैंने काफ़ी अच्छे से उसको सिखाया है। अब बात करते हैं इस stock की। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं समवेयर अराउंड 280 के पास ये जो stock है एक Resistance फेस करता है। जब भी प्राइस इस लेवल को टच करता है हमें डाउन साइड में एक मूव देखने को मिलता था, बट आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आज के दिन हमें इसका एक Breakout देखने को मिल रहा है। दैट मीन्स कि इस stock को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है Resistance का Breakout. एक चीज़ आप यहाँ पर और नोटिस कर सकते हैं और वो है आज का वॉल्यूम, जो कि नॉर्मल डेज के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। इसका मतलब ये होता है कि इस Breakout को वॉल्यूम भी support कर रहा है। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये stock थ्री हंड्रेड टेन रुपीज़ के अगर ऊपर निकलता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस Swing लो जो क्या रहा है two fifty rupees closing basis पर। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट stock और ये है आइनॉक्स विंड का और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करेंगे।
तो यहाँ पर मैं एक सिंपल पैटर्न ड्रॉ करने जा रहा हूँ, जिसे हम लोग बॉक्स पैटर्न कहते हैं। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये जो stock था काफ़ी लंबे समय से इस छोटे से रेंज में ट्रेड कर रहा था, जिसे हम लोग बॉक्स पैटर्न या कंसोलिडेशन जोन कहते हैं। एंड आज के दिन हमें इसका एक Breakout देखने को मिल रहा है। दैट मीन्स कि इस stock को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है बॉक्स पैटर्न का Breakout. मैं चार्ट को थोड़ा सा अभी श्रिंक करता हूं एंड एक पैटर्न आपको और दिखाने की कोशिश करता हूं, जिससे क्या हुआ कि आपका जो नॉलेज है वो और भी ज़्यादा बढ़ेगा। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, एक सिंपल हॉरिजॉन्टल लाइन को ड्रॉ कर देता हूँ। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो 228 का जो लेवल है ये लास्ट टाइम हमें इस वाले दिन देखने को मिला था और ये है अक्टूबर 2016। दैट मीन्स कि ऑलमोस्ट सेवन ईयर्स के बाद हमें इसका एक Breakout देखने को मिल रहा है। तो इसे हम लोग कहते हैं multi year breakout. Multi year breakout, कोई भी Breakout आफ्टर वन ईयर हो तो उसे हम लोग कहते हैं multi year breakout. That means कि इस stock को सेलेक्ट करने का जो रीजन था वो था पहला बॉक्स पैटर्न का Breakout और दूसरा मल्टी ईयर का Breakout. अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये stock 240 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस Swing लो जो क्या रहा है टू हंड्रेड रुपीज़ क्लोजिंग बेसिस पर। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट stock और ये है कल्याण ज्वेलर का और ये रहा इसका चार्ट। बेसिकली आज किसी ने लाइव सेशन में इसके बारे में पूछ लिया था तो मैंने आपको वहां पर भी बताया था कि इसमें एक पोल एंड फ्लैग पैटर्न का Breakout देखने को मिल रहा है। तो अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप लाइव सेशन ज्वाइन करके वहां से पूछ सकते हैं। तो आप यहाँ पर देखेंगे कि लास्ट टाइम मैंने आपको अराउंड 130 के पास दिया था, फिर मैंने आपको अराउंड 201 के पास दिया था और अभी जो stock ट्रेड कर रहा है वो ट्रेड कर रहा है 320 के आसपास। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं आपको काफ़ी अच्छा रिटर्न आपको यहाँ पर देखने को मिला होगा, 130 से 320, ऑलमोस्ट 150% का आपको यहाँ पर रिटर्न देखने को मिला है। तो इसलिए मैं आपको हमेशा सजेस्ट करता हूँ कि Breakout फाइंड आउट करने की कोशिश करिए, क्योंकि जब आप वहाँ पर बाय करेंगे तो जो आपका रिस्क होगा वो काफ़ी छोटा होगा और आपका जो रिवॉर्ड होगा वो काफ़ी बड़ा होगा। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस बार एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट कर लेते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस stock ने एक kind of pole and flag pattern बना रखा था एंड आज के दिन हमें इसका एक Breakout देखने को मिल रहा है। दैट मीन्स कि इस stock को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है पोल एंड फ्लैग पैटर्न का Breakout. अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये stock 325 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस Swing लो जो क्या रहा है two eighty rupees closing basis पर। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट stock और ये है पतंजलि का।
और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर मैं एक सिंपल हॉरिजॉन्टल लाइन को ड्रॉ करने जा रहा हूँ। मैं कोई भी चीज़ों को ज़्यादा कॉम्प्लेक्स नहीं करता, इतना आसानी से समझाऊंगा कि आपको काफ़ी अच्छे से समझ में आ जाएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि इस stock ने एक kind of cup and handle pattern बना रखा था एंड आज के दिन हमें इसका एक Breakout देखने को मिल रहा है। दैट मीन्स कि इस stock को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है कप एंड हैंडल Pattern का Breakout. एक चीज़ आप यहाँ पर और नोटिस करेंगे और वो है आज का वॉल्यूम जो प्रीवियस टू डेज के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा है। दैट मीन्स कि इस Breakout को वॉल्यूम भी support कर रहा है। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये stock 1440 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस हम लोग एक ऐसी जगह पर रखते हैं जहां से हमें एक रिवर्सल देखने को मिलता है जो कि आ रहा है one three one five zero rupees closing basis पर। अब आइए देखते हैं नेक्स्ट stock और ये है रामकी का और ये रहा इसका चार्ट। अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं लास्ट टाइम मैंने आपको अराउंड 440 के पास दिया था, फिर मैंने आपको अराउंड 540 के आसपास दिया एंड फिर 585 और अभी जो stock ट्रेड कर रहा है अराउंड 665 के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि आपको कितना अच्छा रिटर्न देखने को मिला है। तो इसलिए मैं आपको हमेशा सजेस्ट करता हूँ Breakout Stock को फाइंड आउट करने की कोशिश करिए, क्योंकि यहाँ से जो आपको रिटर्न्स देखने को मिलेंगे वो काफ़ी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी रिटर्न्स देखने को मिलेंगे। और अगर आपको नहीं आता है देन मैंने ऑलरेडी एक कोर्स बना रखा है, आप उसे डिस्क्रिप्शन में लिंक के थ्रू ऐप को डाउनलोड करके वहां से देख सकते हैं। अब बात करते हैं कि आज मैंने इस stock को क्यों सेलेक्ट किया है। तो सिंपली यहाँ पर मैं एक बॉक्स Pattern को ड्रॉ करने जा रहा हूँ। जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो stock था काफ़ी लंबे समय से इस छोटे से रेंज में ट्रेड कर रहा था, जिसे हम लोग बॉक्स Pattern या कंसोलिडेशन जोन कहते हैं। एंड आज के दिन हमें इसका एक Breakout देखने को मिल रहा है। दैट मीन्स कि इस stock को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है बॉक्स Pattern का Breakout. एक चीज़ आप यहाँ पर और नोटिस कर सकते हैं और वो है आज का वॉल्यूम जो कि प्रीवियस डेज के कंपैरिजन में कई गुना ज़्यादा है। दैट मीन्स कि इस Breakout को वॉल्यूम भी support कर रहा है। अब मैं क्या करता हूँ, चार्ट को लेफ्ट हैंड साइड में स्क्रॉल करके ये देखता हूँ कहीं ये कंपनी अपने ऑल टाइम हाई पर तो ट्रेड नहीं कर रही। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो कंपनी लिस्ट हुई थी समवेयर इन 2010 एंड इसका जो ऑल टाइम हाई था वो था 645 के आसपास एंड आज के दिन हमें इसका भी Breakout देखने को मिल रहा है। दैट मीन्स कि सेकंड रीजन इस stock को जो सेलेक्ट करने का है वो है ऑल टाइम हाई का Breakout. अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये stock 670 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस Swing लो जो कि आ रहा है 590 रुपीज क्लोजिंग बेसिस पर। अब आइए देखते हैं आज का लास्ट stock और ये है टीबीजेड का और ये रहा इसका चार्ट।
अगेन सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, लास्ट टाइम मैंने आपको अराउंड हंड्रेड रुपीज़ के आसपास दिया था और अभी जो stock ट्रेड कर रहा है अराउंड वन थर्टी सिक्स के आसपास। दैट मीन्स कि हमें थर्टी सिक्स परसेंट का रिटर्न यहाँ पर देखने को मिला है। बट कोई बात नहीं, अगर आपने लास्ट टाइम अगर मिस कर दिया था तो हो सकता है कि आपको इस बार एक अच्छा रिटर्न देखने को मिल जाए। बट सबसे पहले रीजन को फाइंड आउट कर लेते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो stock था काफ़ी लंबे समय से छोटे से रेंज में ट्रेड कर रहा था, जिसे हम लोग कंसोलिडेशन या बॉक्स पैटर्न कहते हैं। एंड आज के दिन हमें इसका एक BREAKOUT देखने को मिल रहा है। दैट मीन्स कि इस stock को जो सेलेक्ट करने का जो रीजन है वो है बॉक्स पैटर्न का BREAKOUT. एक चीज़ आप यहाँ पर और नोटिस कर सकते हैं और वो है आज का वॉल्यूम, जो कि नॉर्मल डेज के कंपेरिजन में कई गुना ज़्यादा है। दैट मीन्स कि इस BREAKOUT को वॉल्यूम भी support कर रहा है। अब बात करते हैं लेवल्स की। तो अगर ये stock 140 के अगर ऊपर निकलता है तो हमें एक अच्छी बाइंग देखने को मिल सकती है। अगर बात करेंगे स्टॉप लॉस की तो स्टॉप लॉस होगा प्रीवियस Swing लो, जो कि आ रहा है one hundred fifteen rupees closing basis पर। तो आई होप कि आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला होगा। Thanks for watching.